हेलो गाईज आपका हमारे चैनल जीरो टो इंफिंटी में स्वाकते हैं जोस्तों अगर आपको भी जियो टीवी हैप में प्रॉब्लम आ रही है कि जब आप उसको कास्ट करने की कोशिश कहते हो तो वहाँ पे ब्लैक स्क्रीन आ रही है तो इसका solution बताऊंगा आज की वीडियो में तो वीडियो पसंदा है वीडियो को लाइक चुरूर कीज़ेगा और जो मैं stress बताऊंगा इस वीडियो को आपको उनको simply follow करना है और आपकी problem solve हो जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को इस problem को solve करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है हमें अपनी device की setting है इसको open कर लेना है setting open करने के बाद हमें यहाँ पर जाना है connection and sharing वाली option पर click करना है इस पर click करने के बाद हमें क्या करना है जैसे आप इस पर click करेंगे यहाँ पर reset का option होगा Wi-Fi, Mobile Data और Bluetooth को इनको Reset कर दिजगा इनको Reset करने के पाद निचे Scroll Down करना है, Setting में फिर से Setting में Scroll Down करने पर एक Option देखेगा Apps का, इस पर क्लिक कर देना है जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपको Manage Apps का Option देखेगा इस पर क्लिक कर देना है Manage Apps में आने के बाद हमें के करना है, Right Side टोव पर थ्री डोट्स दिखेंगे इनको क्लिक कर देना है, और यहां पर लिखा एगा Reset App Preferences का तो इनको क्लिक करना है इनको क्लिक करने के बाद यहां पर अपने अपको Reset कर दिजगा Reset करने के बाद हमें के करना है हमें यहां पर जिस भी अप में प्रोब्लम आ रही थी उसको Simply हमें के करना है उसको Open कर लेना है Example के लिए मैं कोई और अप Open कर लेता हूँ तो आपको जिस अप में प्रोब्लम आ रही है आपको अपको Open कर लेना है उस app को open करने के बाद सबसे पहले उसकी storage पर आना है storage पर आने के बाद storage का clear catch कर देना है storage का clear catch करने के बाद हमें के करने है उसकी app permission पर जाना है तो app permission पर आने के बाद सारी permission one by one enable कर देनी है और ध्यान रखना है कि कोई भी permission deny नहीं करनी है सारी permission enable करने के बाद हमें जाना है other permission पर आने के बाद किया भी सारी permission same to same one by one enable कर देनी है यह सब करने के बाद हमें नीचे scroll down करना है नीचे scroll down करने पर एक option देखेगा restrict data usage का तो आप जैसे इस पर click करोगे यहाँ पर आपको दिख जाएगा wifi और mobile data तो इन दोनों को enable कर देजेगा इन दोनों को enable करने के बाद आपको नीचे scroll down करने है और यहाँ पर एक option दिखेगा clear default इस पर क्लिक करने और सास में आपने आप को एक बार force stop कर दीजेगा force stop करने के बाद एक बार अपने डिवाइस को restart किजेगा और restart करने के बाद एक बार try किजेगा आपकी जो problem है वो solve हो जाएगी तो thank you guys